जय संतोषी माँ। शुक्रवार के पावन अवसर पर आज सुनेंगे माता संतोषी जी की व्रत की विधि एवं कथा तथा उद्यापन की विधि। संतोषी माता जी के पिताजी गणेश जी हैं और उनकी माता रिद्धि सिद्धि हैं तथा उनका परिवार धन धान्य, सोना चांदी, मोती और मूंगों रत्नों से भरा हुआ है। माता जी की कथा सुनने वाले संतोषी माता की जय, संतोषी माता की जय इस प्रकार जय जयकार मुख से बोलते जावें और हाथ में गुड़ और भुने चने रखें। कथा समाप्त होने पर हाथ का गुड़ चना गौ माता को खिलावें। कलश पे रखा हुआ गुड़ चना सबको प्रसाद के रूप में बांट दें। कथा के पूर्व कलश को जल से भरें, उसके ऊपर गुड़ चने से भरा कटोरा रखें। कथा समाप्त होने पर आरती होने के बाद कलश के जल को घर में सब स्थानों पर छिड़क दें और बचा हुआ जल तुलसी की क्यारी में सींच देवें। सवाई के हिसाब से गुड़ चना लेकर माता जी का व्रत करें। सवा पैसे का भी लेवें तो कोई आपत्ति नहीं है। गुड़ अगर घर में हो तो ले सकते हैं, विचार ना करें। इसलिए जितना भी श्रद्धा अनुसार बन पड़े उतना ही प्रसाद अर्पण करें। श्रद्धा और प्रेम से प्रसन्न मन से व्रत करना चाहिए। व्रत के उद्यापन में अढ़ाई सेर खाजा, जो कि मोयनदार पूड़ी होती है, या खीर, चने का साग नैवेद्य रखकर दीपक जलाकर संतोषी माता जी की जय जयकार बोलकर नारियल को फोड़ना चाहिए। इस दिन घर में खटाई ना खावें, क्योंकि खट्टी चीज़ें खाने से माता का कोप होता है। इसलिए उद्यापन के दिन साग या किसी वस्तु में खटाई ना डालें और ना स्वयं ही खावें, ना किसी दूसरे को खाने को दें। इस दिन आठ लड़कों को भोजन करावें। देवर, जेठ या कुटुंब के मिल जाएं तो दूसरों को बुलाना उचित नहीं है। अगर कुटुंब के लड़के ना मिले तो रिश्तेदारों के अथवा पड़ोसियों के लड़के बुलावें। उन्हें किसी प्रकार की खटाई की कोई सामग्री ना दें और भोजन कराकर यथाशक्ति कोई उपयोगी वस्तु दें, परंतु दक्षिणा में नकद पैसा ना दें, अन्य कोई भी चीज दे दें। व्रत करने वाला कथा श्रवण कर प्रथम प्रसाद ग्रहण करे, तत्पश्चात दिन में एक बार भोजन करे। इस प्रकार से माता अत्यंत प्रसन्न होंगी, दुख दरिद्रता दूर होकर मनोकामनाएं पूरी होंगी।
संतोषी माता जी के व्रत की कथा। एक बुढ़िया थी, उसके सात बेटे थे, उनमें छह कमाने वाले थे और एक निकम्मा था। बुढ़िया माँ छयों पुत्रों को रसोई बनाकर खिलाती थी और जो कुछ शेष बचता था उसे सातवें निकम्मे बेटे को खिलाती थी, परंतु वह बहुत भोला भाला था। एक दिन वह अपनी बहू से बोला, देखो मेरी माँ का मुझ पर अपार प्रेम है। वह बोली, क्यों नहीं, सबका झूठा बचा हुआ भोजन तुमको खिलाती है। वह बोला, ऐसा कभी नहीं हो सकता है, मैं जब तक यह अपनी आंखों से नहीं देख लूंगा तब तक नहीं मान सकता। कुछ दिनों बाद बड़ा त्योहार आया। घर में सातों प्रकार का भोजन और चूरमे के लड्डू बने। वह जांचने को सिर दर्द का बहाना बनाकर पतला कपड़ा सिर पर ओढ़कर रसोई में सो गया। वह कपड़े में से सब देखता रहा। छयों भाई भोजन करने आए। उसने देखा कि माँ ने उनके लिए सुंदर आसन बिछाए और नाना प्रकार की रसोई परोसी और उन्हें आग्रह कर कर के जिमाया। वह देखता रहा। छयों भाई भोजन करके उठे, तब माँ ने उनकी झूठी थालियों में से लड्डुओं के टुकड़े उठाकर लड्डू बनाया। जूठन साफ कर बुढ़िया माँ ने पुकारा, बेटा छयो भाई भोजन कर गए, अब तू ही बाकी है, उठना, कब खाएगा? वह कहने लगा, मुझे भोजन नहीं करना, मैं अब परदेश जा रहा हूँ। यह कहकर वो घर से निकल गया। चलते समय पत्नी की याद आई। वो गौशाला में उपले थाप रही थी। वहां जाकर बोला, हम परदेश जा रहे हैं और थोड़े देर बाद आएंगे। हम जावे परदेश को आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोष से धर्म आपनो पाल। बहू बोली, जाओ पिया आनंद से, हमरा सोच हटाए, राम भरोसे हम रहे, ईश्वर तुम्हें सहाय। देहु निशानी आपनी, देख धरूं मैं धीर, सुधि मति हमारी बिसराइयो, रखियो मन गंभीर। वह बोला, मेरे पास तो कुछ भी नहीं, ये अंगूठी है सो ले लो और अपनी कुछ निशानी मुझे दे दो। वह बोली, मेरे पास क्या है, ये गोबर भरा हाथ है। यह कहकर उसकी पीठ पर गोबर के हाथ की थाप लगा दी। वह चल दिया। चलते चलते दूर देश में पहुंचा। वहां एक साहूकार की दुकान थी। वहां जाकर कहने लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो। साहूकार को आदमी की जरूरत थी। वह बोला, रह जाओ। लड़के ने पूछा, तनख्वाह क्या दोगे? साहूकार ने कहा, काम देखकर दाम मिलेंगे। साहूकार की नौकरी मिली। वह सवेरे से रात तक नौकरी बजाने लगा। थोड़े दिनों में दुकानदार के सात आठ नौकर थे। वे सब चक्कर खाने लगे कि यह बहुत होशियार बन गया है। सेठ ने उसका काम देख तीन महीने में ही उसे आधे मुनाफे का हिस्सेदार बना लिया। वह कुछ वर्षों में नामी सेठ बन गया।
और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़कर बाहर चला गया। अब बहू पर क्या बीती, सो सुनो। सास ससुर इसे बहुत दुख देने लगे। सारी गृहस्थी का काम उससे करवाते थे, उसे लकड़ी लेने जंगल में भेजते थे। इतने पर भी घर में जो भूसी निकलती थी उसकी रोटी बनाकर रख देते थे और फूटे नारियल की नरेली में पानी। इस प्रकार से दिन गुजरते रहे। एक दिन वह लकड़ी लेने जा रही थी कि रास्ते में बहुत सी स्त्रियां संतोषी माता का व्रत करती मिल गईं। उन्हें देखकर बहू वहां खड़ी होकर कथा सुनने और पूछने लगी, हे बहनों, तुम किस देवता का व्रत कर रही हो? इसके करने से क्या फल मिलता है तथा इस व्रत के करने की क्या विधि है? तब वह स्त्रियां बोली, सुनो, यह संतोषी माता का व्रत है। इसके करने से निर्धनता और दरिद्रता का नाश होता है। घर में लक्ष्मी आती है और मन की चिंताओं का नाश होता है। घर में सुख आने से मन को प्रसन्नता और शांति मिलती है। निपुत्री को पुत्र मिलता है। स्वामी बाहर गया हो तो शीघ्र घर लौट आता है। कुंवारी कन्या को मनपसंद वर मिलता है। राज दरबार में बहुत दिनों से मुकदमा चल रहा हो तो शीघ्र ही खत्म हो जाता है। गृह क्लेश भी खत्म हो जाता है। सुख शांति घर में आती है। घर में धन जमा हो जाता है। पैसा और जायदाद का लाभ होता है। रोग भी दूर हो जाते हैं और जो मन में कामना होती है वह सब संतोषी माता की कृपा से पूरी हो जाती है। इसमें जरा भी संदेह नहीं है। तब बहू ने पूछा, यह व्रत कैसे किया जाता है, यह भी बता दो, आपकी बड़ी कृपा होगी। वह स्त्रियां कहने लगी, सवाए हिसाब का गुड़ और चना ले लेना और श्रद्धा ना हो तो सवा पैसे का ही ले लेना या सवा रुपए का ही सहूलियत के अनुसार ले लेना। बिना परेशानी श्रद्धा और प्रेम से जितना बन सके सवाया लेना। प्रत्येक शुक्रवार को निराहार रहकर कथा कहना या सुनना, परंतु इसके बीच में क्रम नहीं टूटे, लगातार नियम पूर्वक करना। सुनने वाला कोई न मिले तो घी का दीपक जलाकर उसके आगे जल के पात्र को सामने रखकर कथा कहना, परंतु नियम को टूटने न देना। जब तक कार्य सिद्ध न हो तब तक नियम पालन करते रहना और कार्य सिद्ध हो जाने पर व्रत का उद्यापन करना। तीन मास में माता अवश्य फल देती हैं। यदि किसी के ग्रह खोटे हों तो भी माता एक वर्ष में कार्य सिद्ध कर ही देती हैं। फल सिद्ध होने पर उद्यापन करना चाहिए, बीच में करना उचित नहीं है। उद्यापन अढ़ाई किलो आटे का भोजन तथा इसी परिणाम से खीर और चने का साग करना। आठ लड़कों को भोजन कराना, जहाँ तक हो सके देवर जेठ भाई बंधु के लड़के हों और कुटुंब के ना मिले तो रिश्तेदारों और पड़ोसियों के लड़कों को भोजन कराना। उन्हें भोजन कराकर यथाशक्ति कुछ वस्तु दे देना, पैसा रुपया न देना। उस दिन घर के बाहर कोई भी खटाई न खाने पावे। यह सुन बुढ़िया के लड़के की बहू चल दी। रास्ते में लकड़ी के बोझ को बेच दिया और उन पैसों का गुड़ और चना ले माता के व्रत की तैयारी की। आगे चली और सामने मंदिर देखकर पूछने लगी, यह किसका मंदिर है? लोग कहने लगे, संतोषी माता का मंदिर है। यह सुनकर माता के मंदिर में जाकर माता के चरणों में लौटने लगी और दीन होकर विनती करने लगी, माँ मैं निपट मूर्ख हूँ, व्रत के नियम कुछ नहीं जानती, मैं बहुत दुखी हूँ। हे माता जगत जननी, मेरा दुख दूर करो, मैं तेरी शरण हूँ। माता को दया आई। एक शुक्रवार बीता कि दूसरे शुक्रवार को ही उसके पति का पत्र आया और तीसरे को उसका भेजा हुआ पैसा। यह देख जेठ जिठानी मुंह सिकोड़ने लगे, इतने दिनों में इतना पैसा आया, इसमें क्या बड़ाई है। लड़के ताने देने लगे। काकी के पास अब पत्र आने लगे, रुपया आने लगा। अब काकी की खातिर बढ़ेगी, अब काकी बोलने पर भी नहीं बोलेगी। बेचारी सरलता से कहती, भैया पत्र आवे रुपया आवे तो हम सबके लिए अच्छा है। ऐसा कहकर आंखों में आंसू भरकर संतोषी माता के मंदिर में जा मातेश्वरी के चरणों में गिरकर रोने लगी। माँ, मैंने तुमसे पैसा कब मांगा है? मुझे पैसे से क्या काम है? मुझे तो अपने सुहाग से काम है। मैं तो अपने स्वामी के दर्शन और सेवा मांगती हूँ। तब माताजी ने प्रसन्न होकर कहा, जा बेटी, तेरा स्वामी आएगा। यह सुन खुशी से बावली हो घर में जा काम करने लगी। अब संतोषी माता विचार करने लगी, इस भोली पुत्री को मैंने कह तो दिया है कि तेरा पति आएगा, पर आएगा कहाँ से? वह तो इसे स्वप्न में भी याद नहीं करता, उसे याद दिलाने के लिए मुझे जाना पड़ेगा। इस तरह माताजी उस बुढ़िया के बेटे के पास जाकर स्वप्न में प्रकट होकर कहने लगी, साहूकार के बेटे सो रहा है या जागता है? वह कहने लगा, माता सोता भी नहीं जागता भी नहीं, बीच में ही हूँ, कहो क्या आज्ञा है? माँ कहने लगी, तेरे घर बार है या नहीं? वह बोला, मेरा सब कुछ है माता, माँ है, बाप है, भाई बहन है, बहू है, क्या कमी है? माँ बोली, भोले पुत्र, तेरी बहू घोर कष्ट उठा रही है, तेरे माँ बाप उसे बहुत दुख दे रहे हैं, वह तेरे लिए तरस रही है, तू उसकी सुधि ले। वह बोला, माता जी यह मुझे मालूम है, परंतु जाऊं कैसे? परदेश की बात, लेन देन का कोई हिसाब नहीं, कोई जाने का रास्ता नजर नहीं आ रहा।
माँ कहने लगी, मेरी बात मान, सवेरे नहा धोकर संतोषी माता का नाम ले, घी का दीपक जला, दंडवत कर दुकान पर जा बैठ। देखते देखते तेरा सब लेन देन चुक जाएगा, सांझ होते होते धन का भारी ढेर लग जाएगा। अब वह सवेरे बहुत जल्दी उठ भाई बंधुओं से अपने सपने की बात कहता है। वे सब उसकी अनसुनी कर दिल लगी उड़ाने लगे। कहीं सपने भी सच होते हैं? एक बूढ़ी बोली, देख भाई, मेरी बात मान, इस प्रकार सांच झूठ के बदले देवता ने जैसा कहा है वैसा करने में क्या जाता है। आप बूढ़ी की बात मान वह नहा धोकर संतोषी माता को दंडवत करके घी का दीपक जलाकर दुकान पर जा बैठता है। थोड़ी देर में क्या देखता है कि देने वाले रुपया लाने लगे। कोठे भरे सामानों के खरीदार नगद दाम दे सौदा तय करने लगे और शाम तक धन का ढेर लग गया। मन से माता का नाम ले चमत्कार देख प्रसन्न हो घर ले जाने के वास्ते गहने, कपड़ा व सामान खरीदने लगा और यहाँ के काम से निपट तुरंत घर को रवाना हुआ। वहाँ बहू बेचारी जंगल में लकड़ी लेने जाती है और लौटते समय माताजी के मंदिर में विश्राम करती है, क्योंकि वह तो उसके रुकने का स्थान ठहरा। धूल उड़ती हुई देख वह माताजी से पूछती है, हे माता, यह धूल कैसे उड़ रही है? माँ कहती है, हे पुत्री, तेरा पति घर वापस आ रहा है, अब तू ऐसा कर कि लकड़ियों के तीन बोझ बना ले, एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदिर पर और तीसरा अपने सर पर रख। तेरे पति को लकड़ी का गट्ठा देखकर मोह पैदा होगा, तब वो यहाँ रुकेगा और भोजन बना खाकर माँ से मिलने जाएगा। तब तू लकड़ियों का बोझ उठाकर जाना और बीच चौक में गट्ठा डालकर तीन आवाजें जोर से लगाना कि सासू जी, लकड़ियों का गट्ठा लो और भूसी की रोटी व नारियल के खोपड़े में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है। बहुत अच्छा माता जी, बहुत अच्छा। ऐसा कहकर वह प्रसन्न हो लकड़ियों के तीन गट्ठर ले आई। एक नदी पर व एक माताजी के मंदिर पर रखा। इतने में ही मुसाफिर आ पहुंचा। लकड़ी सूखी देखकर उसकी इच्छा उत्पन्न हुई कि आज अब यहीं निवास करे और भोजन बना खा पीकर गांव को जाए। इस प्रकार रुककर भोजन बना विश्राम करके वह गांव को गया और सबसे बड़े प्रेम से मिला। उसी समय बहू सिर पर लकड़ी का गट्ठा लिए मतवाली हो आती है और लकड़ियों का गट्ठा बीच चौक में डालकर जोर से तीन आवाजें देती है, लो सासू जी, लकड़ियों का गट्ठा लो और भूसी की रोटी और नारियल के खोपड़े में पानी दो, आज कौन मेहमान आया है। यह सुनकर उसकी सास बाहर आने पर अपने दिए हुए कष्टों को भुलाने हेतु कहती है, बहू ऐसा क्यों कहती हो, तेरा मालिक आया है, आ बैठ, मीठा भात खा, भोजन कर, कपड़े पहन। इतने में आवाज सुनकर उसका स्वामी बाहर आता है।
अंगूठी देखकर व्याकुल होता है। माँ से पूछता है, माँ यह कौन है? माँ कहती है, बेटा यह तेरी बहू है। आज बारह वर्ष हो गए, जब से गया है तब से सारे गांव में जानवर की तरह भटकती है, घर का काम काज करती नहीं, चार समय आकर खा जाती है। अब तुझे देखकर भूसी की रोटी और नारियल के खोपड़े में पानी मांगती है। वह लज्जित होकर बोला, ठीक है माँ, मैंने इसे भी देखा और तुम्हें भी देखा, अब मुझे दूसरे घर की ताली दे दो, मैं उसमें रहूंगा। तब माँ बोली, ठीक है बेटा, तेरी जैसी मर्जी हो। यह कहकर ताली का गुच्छा पटक देती है। उससे ताली लेकर दूसरे मकान में जा तीसरे मंजिल के ऊपर एक कमरा खोलकर सारा सामान वो लड़का जमा लेता है। एक दिन में वहां राजा के महल जैसा ठाट बन जाता है। अब क्या था, वह दोनों सुख भोगने लगे। इतने में अगला शुक्रवार आया। उसने पति से कहा, मुझे संतोषी माता के व्रत का उद्यापन करना है। उसका पति बोला, बहुत अच्छा, बड़ी खुशी से कर लो। तुरंत ही उद्यापन की तैयारी करने लगी। जेठ के लड़कों को भोजन के लिए कहने गई। उसने स्वीकार कर लिया, परंतु पीछे से जेठानी ने बच्चों को सिखा दिया, देखो रे, भोजन के समय सब लोग खटाई मांगना, जिससे इसका उद्यापन पूरा ना हो। लड़के जीमने आए, खीर पूड़ी खाकर पेट भर गया, परंतु वह बात याद आते ही कहने लगे, हमें खटाई दो, खीर खाना हमें अच्छा नहीं लगता, देखकर अरुचि होती है। यह सुनकर बहू कहने लगी कि खटाई किसी को नहीं दी जाएगी, यह संतोषी माता जी का व्रत है। लड़के उठकर खड़े हो गए और बोले, नहीं तो पैसे दो। भोली बहू कुछ जानती नहीं थी, उन्हें पैसे दे दिए। लड़के उसी समय हट करके इमली लेकर खाने लगे। यह देखकर माताजी ने बहू पर कोप किया। राजा के दूत उसके पति को पकड़कर ले गए। बहू को यह बात सहन नहीं हुई। वह रोती हुई माताजी के मंदिर को गई और कहने लगी, हे माताजी, यह तुमने क्या किया? हंसाकर अब क्यों रुलाने लगी? माता बोली, पुत्री, तूने अभिमान कर मेरा व्रत भंग किया, इतनी जल्दी सब बातें भुला दी। वह बोली, अब भूल ना होगी माँ, अब यह बताओ वो वापस कैसे आवेंगे? माँ बोली, जा पुत्री, तेरा पति तुझे रास्ते में आता मिलेगा। वह निकली तो मार्ग में उसका पति आता मिला। वह पूछती है, तुम कहाँ गए थे? तब वह कहने लगा, इतना धन जो कमाया है उसका कर राजा ने मांगा था, वह भरने गया था। वह प्रसन्न होकर बोली, भला हुआ, अब घर को चलो। घर गए तो कुछ दिनों बाद फिर से शुक्रवार आया और बहू ने फिर से उद्यापन किया। वह फिर जेठ के लड़कों को भोजन करने के लिए कहने गई। जेठानी ने लड़कों को सिखा दिया कि तुम सब भाई पहले की तरह खटाई मांगना। लड़के भोजन के समय कहने लगे, हमें खीर नहीं भाती, जी बिगड़ता है, कुछ खटाई खाने को दो। तब वह बोली, खटाई खाने को नहीं मिलेगी। तब वह ब्राह्मण तथा पड़ोसियों के लड़कों को लाकर भोजन कराकर उन्हें दक्षिणा में एक एक फल देने लगी। संतोषी माता जी प्रसन्न हुई। नवे मास में उसके चंद्रमा के समान सुंदर पुत्र हुआ। वह पुत्र को लेकर प्रतिदिन माता जी के मंदिर को जाने लगी। माँ ने सोचा, यह रोज आती है, आज मैं इसके घर चलूं। यह विचार कर माता ने भयानक रूप बनाया। गुड़ चने से सना मुख, ऊपर से सूंड के समान होठ, उन पर मक्खियां भिनभिना रही थीं। देहरी पर पांव रखते ही उसकी सास चिल्लाई, देखो रे, कोई चुड़ैल चली आ रही है, लड़कों इसे भगाओ, नहीं तो यह किसी को खा जाएगी। लड़के उठकर भागने लगे, चिल्लाकर खिड़की बंद करने लगे। तो बहू रोशनदान में से देखकर प्रसन्नता से पगली बनकर चिल्लाने लगी, आज मेरी माताजी मेरे घर आई हैं। वह बच्चे को दूध पीने से हटाती है। इतने में तो उसकी सास का क्रोध टूट पड़ता है। इतने में माँ के प्रताप से लड़के ही लड़के नजर आने लगते हैं। वह बोली, माँ जिसका व्रत करती हूँ मैं, यह वही संतोषी माता है। इतना कहकर झट से सारे घर के किवाड़ खोल देती है। सब ने माता जी के चरण छुए। इस प्रकार माता जी प्रसन्न हुई। उस बहू को प्रसन्न होकर माता जी ने जैसा फल दिया है वैसा फल माता जी सबको प्रदान करें। जो माता की कथा सुनता है और पढ़ता है उसके सभी मनोरथ पूर्ण हों। बोलो संतोषी माता जी की जय। ये थी संतोषी माता जी के व्रत की कथा एवं विधि तथा उद्यापन की विधि। कहते हैं माता संतोषी जी का व्रत करने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और घर में सुख, शांति और संतोष आता है। माता संतोषी की कृपा सभी पर बनी रहे। जय संतोषी माँ।